नमस्कार दोस्तों संब्रिद्ध क्रिएशन में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको सेंटा क्लॉस की टोपी कैसे बनाते हैं यह मैं बनाना बताऊंगी देखिए पहले हमने फंदे डाल करके इसमें बॉर्डर बनाया है और बॉर्डर एक फंदा उल्टा और एक फं लाइन डालूंगी यहां पर मैं वह बताऊंगी यह पहला फंदा हमने बुन लिया और दूसरा फंदा हम इस तरह से बुनेंगे एक फंदा रेट कलर से बुनेंगी और एक फंदा वाइट कलर से बुनेंगे देखिए यह धागा हमारा पीछे साइड है और डिजाइन हम उल्टे साइड से डाल रहे है यह उल्टा साइड है यह उल्टा साइड है और यह सीधा साइड है इस तरह से हम एक फंदा उल्टा सारी एक फंदा वाइट और एक फंदा रेट कलर से बुनेंगे धागा पीछे करके इस तरह से हम पूरे फंदों को कंप्लीट कर लेंगे एक फंदा वाइट और एक फंदा रेट कलर से बुन करके यह हमारा यह पहला राउंड कंप्लीट हो गया देखे यह उल्टे साइड से हमने कंप्लीट कर लिया अब हम सीधे साइड आ गए देखे यह उल्टे साइड से डिजाइन बढ़ती है इस तरह की डिजाइन बने गी अब यह सीधे साइड से हम उसी तरह बुनेंगे वाइट पर वाइट और रेट कलर पर रेट कलर से बुनाई करेंगे और यह वाइट कलर का फंदा है इस पर हम वाइट कलर से धागे दागे से बुनाई करेंगे और बुनाई धीला करेंगे इसमें टाइड बुनाई नहीं करेंगे इस तरह से यह डिजाइन बनेगा देखिए हमारे डिजाइन का दूसरा राउंड भी आप कंप्लीट हो रहा है बुनाई उसी तरह से चलेगा वाइट पर वाइट कलर के धागे से हमें बुनाई करना है और यह रेट पर रेट कलर के धागे से बुनाई करना है और पहले राउंड में हमने एक फंदा रेट और एक फंदा वाइट कलर बुना था और दूसरी राउंड में white बे white क layer और red पर red color देखें इस तरह से हमारा design complete हो गया अब हम पीछे साइड से उल्टे साइड से देखें white color से उल्टा बुनेंगे पूरे फथो Wenvang cùng को white color से हम उल्डा बून लेंगे रेट को भी हम वाइट कलर से बुन रहे हैं और वाइट को भी वाइट कलर से बुनेंगे रेट कलर का धागा देखी ये पीछे चूट गया वाइट कलर का धागा जिसे हम बुनाई कर रहे हैं इसी तरह से हम पूरे फंदे को कंप्लेट करेंगे ये उल्टे तरफ के हम उल्टी बुनाई कर रहे हैं और सीधी तरफ से सीधी बुनाई करेंगे वाइट कलर के धागे से यह दो राउंड हम वाइट कलर के धागे से बुनाई करेंगे यह हमारा वाइट कलर का दूसरे राउंड सीधी सैड से अब कम्प्लीट हो रहा है एक राउंड हमने पुल्टे सैड से बुना वाइट कलर से और सामने साइड से सीधा हमने बुन लिया वाइट कलर से इस तरह से दोस्तों यह डिजाइन बहुत कुछुरण डिजाइन बन आगे हम रेट कलर का धागा लगाएंगे और अब पूरी टोपी की बुनाई रेट कलर के धागे से होगी और इसमें सिर्फ एक चलाई उल्टा और एक चलाई सीधा बुर्णा जाएगा यदि आप ये चैन वाली धारी उपर डालना चाहते हैं तो डाल सकती है और नहीं डालना है तो आप सिंपल एक चलाई उल्टा एक चलाई सीधा जैसा कि मैं बुन रहे हूँ ये उल्टे साइड से मैं उल्टा बुन रहे हूँ पूरे फंदो को कि इसी तरह से हम इसे जितनी बड़ी टोपी बनाना चाहते हैं उतनी बड़ी टोपी बना शकते हैं ये देखिए हमारी इतनी बुनाई कंप्लीट हो गई है अब हम इसमें घटाना शुरू करेंगे और बताएंगे कि इसे किस तरह से घटाना है दोस्तों यदि आपको छे म माहा के बच्चे के लिए बनाना है तो उसमें आप 130 फंदे डालेंगे और 6 बीच में 6-6 राउंड के बाद आप उसमें घटाते जाएंगे तो शुरू में उसको जितनी भी चोड़ाई आपको रखनी है लगभाग 8 अंगुल आप चोड़ाई रखें पहले बुन लिजिए ब पुंदे के बाद आप उसको 6 फंदे घटाएंगे और लाश्ट में आपका 6-8 फंदा बचेगा तो उसको आप फिर सिलाई करके पुम पुम लगाएंगे तो देखिए हम बता रहे हैं हम छोटा से सेंपल आपको बता रहे हैं और जब बड़े बच्चों का जैसे 6 मंत के ब पताया है तो उसके लिए अप उसे नहीं हिसाफ से बनाई है जिसे हमने बन बताया आपको यह देखिए हमने इसमें 5 फंदे 14 फंदे या कम फंदा है इसलिए हमने 4 फंदे के बाद घटा रहे हूं मैं इसमें देखिए commence hy in a d Punch Under को हम घंब लाये है दो फंदों का हमने एक किया और फिर चार फंदे हम बुलेंगे दो तीन चार चार फंदे हो गए और यहां हम फिर से घटा देंगे इस तरह से हम इसमें चार-चार फंदों का अंतर दे करके घटाएंगे और आप उसमें जैसे एक सो तीस फंदे हमने बताया तो आप उसमें 20-20 फंदों का अंतर दे करके घटाएंगी यहां बीच में हमें घटा आना था में नहीं घटाया देखें यहां हमने घटा दिया है और हम तिन-तिन रौंड बुनने के बाद चौथे रौंड में घटाएंगे क्योंकि यह हमारी चोटी तोपी बनुन रही है इसलिए हम जल्दी-जल्दी घटाएंगे और आ माहां में इसमें तिन रौंड बुनेंगे तीन राउंड बुनने के बाद इसी तरह से बीच-बीच में घटाते जाएंगे इसमें साइट से नहीं घटाएंगे इधर साइट से और यहां स्टार्ट में घटाएंगे यहां बीच-बीच में हम जैसा कि हमने अभी घटाया उस तरह से घटाते जाएंगे और तीन बुनेंगे दो राउंड बुनने के बाद तिश्री राउंड में हम घटाएंगे इस तरह से हम हम बुनाई शिंपल रहेगी उल्टे सैड से उल्टा और सीधे सैड से सीधा बुनेंगे यह हमारा उलटे सैड से बुनाई कम्प्रीत हो गया इसमें हम इकठ्था फंदा इए जितना भी डालना हो छोटे-वड़े वच्छे के हिचार्थे 500 डाले ग kilogram में तो इकठ्था फंदा डालेंगे और फोपी पूरी बन जाने के बाद उसमें हम niż गट आते चले जाएंगे अ देखे हम सीधे साइड आ गए और सीधी बुनाई कर रहे हैं इसी तरह से हम घटाते रहेंगे और लास्ट में जब फंदे कम हो जाएंगे तो हम बुनाई बंद कर देएंगे यह देखे अब हमारी टोपी कम्प्लीट हो रही है इसमें अभी 9 फंदे बचे हुए हैं और जब 6 फंदे बचेंगे तो हम इसे बंद करेंगे देखे इस तरह से यह बीच बीच से हमने घटाया है और इस तरह से यह बंदा जाएगा दोक्तों यदि हमारी यह बुनाई आपको पसंद आ रही हो तो आप हमारी चैनल समदी दिक्रियेशन को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी वीडियो को लाइक करें देखे यहां हम एक फंदा घटा दिये और दो रॉण्ड के बाद तीसरे रॉण्ड में हम फिर एक फंदा घटाएंगे जैसे जैसे हम उपर बढ़ते जाएंगे उसी तरह से फंदों को भी हम जैसे यहां हमने 3-3 फंदे घटाए हैं और उपर आकर यहां हमने 2-2 फंदे घटाए हैं और यहां अब हम एक-एक फंदे घटा रहे हैं तीन तीन राउंड में देखिए दोस्तों यह हमारी टोपी की भुनाई अब कम्प्लीट हो गई है लाश्ट में हमने 6 फंदे बचाएं और अब हम उसे बंद करेंगे देखिए हमारे छे फंदे बची हैं इसमें और इस तरह से यह कम्प्लीट हो गया है इसको उतारने के बाद इसकी सिलाई करेंगे इस तरह से दो-दो फंदों को एक करते हुए हम इसे बंद कर देंगे करेंगे इस तरह से उल्टी सैट से इसकी सिलाई करेंगे देखिए यहां की बुनाई हमने वाइट कलर के धागे से किया यह बौडर की बुनाई और उपर हम रेट कलर के धागे से बुनाई कर रहे हैं यह देखिए और उल्टी बखिया करके हम यहां सिलाई कर रहे है देखिए यहां हमने सिलाई किया है वाइट कलर के धागे से और यहां हम रेट कलर के धागे से कर रहा है और उल्ती भग देखिए यहां धागा है धागा के पीछे से हम सुई डालेंगे इस तरह से और फिर धागा के आगे देखिए ये सुई हमारी निकल रही है इस तरह से और देखिए जहां से सुई निकली है उसके पीछे से हम ये आपको दिख रहा होगा ये धागा है और धागा के पीछे से हम इस तरह से सुई डालेंगे और इस तरह से धागा के आगे जाकर ये सुई निकलेगा इस तरह से हम उल्टी बक्षिया इसे बोलते हैं इसे उल्टी बक्षिया की शिलाई करेंगे ये शिलाई मजबूत होती है खुलती नहीं है इस तरह से हम टोपी की शिलाई करेंगे और यहाँ यह पुमपुम हमने पहले के बना रखा है तो हम इसे यहाँ लगाएंगे यह हमने सिलाई कर लिया हमारी सिलाई कम्प्लीट हो गई और हम इसे सीधा कैसे करेंगे इसके लिए देखें यह हमने स्वेटर शिलने वाली सुई लिया है यह मोटी सुई है यह स्वेटर शिलने वाली सुई है इसे हम मुल्टा करके यहां से डाल देंगे क्योंकि यह काफी पतला है तो इसे सीधा करने में दिक्कत आएंगी तो इसलिए हम इसे इस तरह से करके यहां से निकालेंगे और धागा को खीच करके हम इसे सीधा कर लेंगे इस तरह से कि देखिए यह निकल गया हमारा है यह धागा हम यहां से काट देंगे अभी नहीं काटेंगे अभी यहां हम इसे जोड़ेंगे पुम्पुम को लगाएंगे पुम्पुम लगाने के बाद हम धागा काटेंगे यहां हम पुम्पुम की सिलाई कर देंगे यहां आप वाइट कलर के धागे से भी शिलाई कर सकते हैं वाइट कलर के धागे से शिलाई ज्यादा ठीक रहता है क्योंकि इधर रेट कलर दिखना नहीं चाहिए इसकरा से हम इसके सिलाई कर दिखना है देखे इस तरह से आप सामने साइट इसमें सितारा भी लगा सकते हैं हमने इसमें हलका सा वर्क किया है सितारे का इस तरह से आप कुई धागे से इसमें सितारे भी टांक सकती हैं यदि आप इस्टोन लगाना चाहें तो इस्टोन भी लगा सकती हैं छोटा वाला इस्टोन आता है उसे भी आप लगा सकती है इस तरह सी यह हमारा सेंटा क्लॉज का टोपी तयार हो गया लेके दोस्तों यह हमारे सेंटा क्लॉज की टोपी बन कर तयार हो गई हमने इसे अपनी डॉल को पहनाया है दोस्तों यह हमारी सेंटा क्लॉज की टोपी आपको पसंद आई हो तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें कमेंट करें आज बस इतना ही दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए डिजाइन के साथ धन्यवाद